छोटे छोटे जानवर इकट्ठे होकर के जब इकट्ठे होने का साहस करते हैं तो ज़रूर उनको एक सामने शेर खड़ा है, डर लगता है, उसके बाद वो इकट्ठे होकर अपने अस्तित्व को बचाने की कोशिश करते आएँगे, ऐसा हमारा विश्वास है।
जी। जी जी। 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 वाह। यानी कि दस की दस सीटों पे भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार संसद के चुनाव में खड़े हो।
अभी हमारा जो लक्ष्य है वो दस की दस सीटें जीतने का है और दस की दस सीटें हम जीतेंगे।
जननायक जनता पार्टी आपका समर्थन करे।
देखिए, ये विषय हमारा नहीं है, ये केंद्र सरकार का विषय है, केंद्रीय पार्टी हमारी तय करेगी कि उसके बाद हमने कैसे चलना है, कहाँ चलना है।
अम्बाला में चुनाव की क्या संभावनाएँ देखते हैं आप?
चुनाव के लिए तैयार हैं, चुनाव जीतने का हमारा संकल्प, हम जीत जाएँगे।
तीसरी पारी अब की बारी फिर मनोहारी। जी।
अगेन इस प्रकार के महत्वपूर्ण विषयों का निर्णय हमारा जो पार्लियामेंट्री बोर्ड है वो करता है कि अगली बारी किसको आगे रहना है।
क्या जाट और नॉन जाट इसको इकट्ठा लेके चलने वाले हैं या कि जीटी रोड पर ही गाड़ी घूमेगी?
कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स भी हमने आकर के ख़त्म की है।
जी जी।
जिन लोगों ने ये जात पात के विषय चलाए हैं वो सब विपक्ष के अंदर चलाते रहे।
आम आदमी पार्टी दिल्ली में प्रचंड बहुमत है ही उसका। कि हरियाणा के लोग उनको एक्सेप्ट कर रहे हैं।
कहीं इनका कोई सिस्टम नहीं है, कारण नहीं, और जो इनकी नीतियाँ हैं उसके ऊपर हरियाणा की जनता बिल्कुल भरोसा करती नहीं है।
नमस्कार। द ट्रिब्यून ट्रस्ट पब्लिकेशन यानी कि द ट्रिब्यून, दैनिक ट्रिब्यून और पंजाबी एक त्रिवेणी, इस त्रिवेणी में सौभाग्य प्राप्त हुआ आज। एक ऐसी शख्सियत, एक ऐसे कर्मठ नेता का यहाँ पे पदार्पण हुआ है जो जिनकी आभा मंडल, जिनका व्यक्तित्व सादगी, वैराग्य और समर्पण के संकेत देता है। ऐसे व्यक्ति, ऐसी शख्सियत की जो हम बात कर रहे हैं वो किसी परिचय की मोहताज नहीं है। मेरी मुराद है श्रीमान Manohar Lal जी से, जो हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है जी, अभिनंदन।
धन्यवाद, धन्यवाद कौशल जी।
आजकल मौसम बड़ा अजीब गरीब चलता है, अनप्रडिक्टेबल है मौसम। कई बार तो ऐसा लगता है कि जैसे बिहार से विपक्ष की को घनघोर बादल उठ रहे हैं और फैल रहे हैं इधर उधर, तो ऐसे बादलों को देखकर विपक्ष के जो बिहार से पटना से उठते हैं, तो आपको कोई खौफ नहीं हो रहा कि ऐसा देख कर के इतना बादल फट भी सकते हैं और बिजली कड़क भी सकती है?
देखिए, ये बादल बदलियाँ अपने आप में ठीक है, बादल की महत्व को हम कम करके तो ना आके, लेकिन बादल और बदलियाँ जब उनके सामने हिमालय जैसा पर्वत खड़ा हो तो उस समय छोटी मोटी पहाड़ियाँ हो, बदलियाँ हो, बादल हो, सब अपने आप को उनको रुकना ही पड़ता है।
जी। जी जी।
वो कभी हिमालय के साथ मुकाबला कर नहीं सकते।
वाह। <laughs> अच्छा जी।
चट्टान की तरह मजबूत हमारे नरेंद्र मोदी, छोटे मोटे ये जिसको मैं कहता हूँ कि छोटे छोटे जानवर इकट्ठे होकर के जब इकट्ठे होने का साहस करते हैं तो ज़रूर उनको एक सामने शेर खड़ा है, एक शेर खड़ा है, ये डर लगता है, उसके बाद वो इकट्ठे होकर अपने अस्तित्व को बचाने की कोशिश करते हैं।
जी। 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 जी जी। छप्पन इंच का सीना। जी। जी। वाह वाह।
वो कर रहे हैं, वो पटना से करे, वो कहीं और से करे, उसका कोई महत्व
Manohar Lal जी आप आप इतना घूम रहे हैं, अखबारों में पढ़ते हैं, मीडिया में देखते हैं, चैनल्स में देखते हैं, आज आप हिसार में बैठे हो, कल को सिरसा में खड़े हो, थकावट, कोई थकावट, कोई ऐसा कुछ महसूस तो नहीं होता आपको ऐसे कि इतना ज़्यादा घूमना इस आयु में?
एक लक्ष्य की प्राप्ति के लिए जितना काम किया जाए उतना कम होता है, और काम अगर करना है, लक्ष्य मजबूत है तो थकावट का कोई विषय नहीं है।
हम्म हम्म।
पंडित दीनदयाल जी उपाध्याय कहते थे कि लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए चरई वैती चरई वैती, चलते रहो और चलते चलते लक्ष्य की प्राप्ति अपने आप होगी, ऐसा हमारा मानना है।
जी। जी जी।
कभी थकावट का कोई विषय नहीं।
जी। पर लक्ष्य में कई लोग कई तरह के जो मीडिया में भी बातें होती हैं या विपक्ष के लोग भी कहते हैं कि कहीं ऐसा लक्ष्य तो नहीं है कि एकला चलो, अब आप एक दूसरी पार्टी के साथ गठबंधन में चल रहे हैं, बहुत सी चर्चाएं हैं, क्या एकला चलो का लक्ष्य तो नहीं बना रखा आपने?
लोकतंत्र में आवश्यकता होती है जन समर्थन की।
जी जी।
जब जनता हमारे साथ है तो हम कहाँ अकेले हैं?
जी जी।
हम अकेले नहीं हैं।
जी जी।
और जन समर्थन का पता हर समय जब टेस्ट होता है तब पता लगता है।
जी जी।
लगातार 2014 में जब केंद्र में सरकार बनी, नरेंद्र मोदी जी एक बहुत बड़े बहुमत के साथ सरकार में आए। 2014 में हरियाणा में भी हम बहुमत में सरकार में आए। 2019 में भी पूर्ण बहुमत, अच्छे बहुमत से केंद्र में सरकार दोबारा रिपीट हुई।
जी।
हमारे यहाँ ज़रूर थोड़ा सा हरियाणा में कमी रही, तो उसके कारण से पोस्ट इलेक्शन हमने एक अरेंजमेंट किया, हमने गठबंधन किया है, जो गठबंधन भी बहुत ठीक ठाक चल रहा है। लेकिन जनता समर्थन हर बार मुझे लगता है कि आज भी जो स्थितियां हैं, जनता का समर्थन केंद्र में नरेंद्र मोदी जी के साथ, वहाँ एक मजबूत सरकार बनाने के लिए हरियाणा की दस की दस सीटें जीतने का हमारा संकल्प है और हरियाणा में भी पूर्ण बहुमत की सरकार के साथ आएंगे, ऐसा हमारा विश्वास है।
जी। यानी कि दस की दस सीटों पे भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार संसद के चुनाव में खड़े हो?
अभी हमारा जो लक्ष्य है वो दस की दस सीटें जीतने का है और दस की दस सीटें हम जीतेंगे।
और जननायक जनता पार्टी आपका समर्थन करेगी?
देखिए, ये विषय हमारा नहीं है, ये केंद्र सरकार का विषय है। केंद्रीय पार्टी हमारी तय करेगी कि उसके बाद हमने कैसे चलना है, कहाँ चलना है।
जी जी।
कम से कम पिछले दो दो चुनाव में तो हम अकेले लड़े हैं, चाहे वो चौदह का चुनाव हो चाहे उन्नीस का चुनाव हो। अब क्या होना है ये हमारा पार्लियामेंट्री बोर्ड तय करता है, हम यहाँ हरियाणा में बैठ के तय नहीं करते।
एक प्रश्न Manohar Lal जी ये है कि आपकी पार्टी के एक दिग्गज नेता, अनुसूचित जाति के नेता रतन लाल कटारिया, दुर्भाग्य से उनका देहांत हो गया, आपको बड़ी क्षति की बात भी है ये पार्टी के लिए। अब अम्बाला में ये जो जहाँ से वो सांसद थे, उसका उपचुनाव की क्या संभावनाएं देखते हैं आप?
देखिए, ये विषय जब इस प्रकार से अचानक अकस्मात कोई सीट खाली होती है तो मुख्य काम चुनाव आयोग का होता है। केंद्रीय चुनाव आयोग उसमें क्या फैसला लेता है, कब लेता है। चुनाव अगर वो कराने की बात सोचते हैं तो हम चुनाव के लिए तैयार हैं और चुनाव तैयार के तैयार होकर के लड़ने का नहीं, चुनाव जीतने का हमारा संकल्प, हम जीत जाएंगे।
जी। तो कई बार ऐसे भी सुनने में आया है कि ये विधानसभा और लोकसभा के जो चुनाव हैं वो आप इकट्ठे कराने जा रहे हैं, ऐसा भी कुछ चर्चा है?
ये भी आ, हमारे पार्लियामेंट्री बोर्ड और अगर कोई विषय आएगा तो हमने उनके ऊपर छोड़ा है। और वैसे भी आ, काम चुनाव आयोग का है, अगर चुनाव आयोग तय करेगा इकट्ठा करने की तो इकट्ठा लड़ेंगे, वो तय नहीं करेंगे क्योंकि दोनों चुनाव में पाँच महीने का अंतर है।
जी।
उस पाँच महीने के अंतर को चुनाव आयोग कैसे रखता है ये उनका मामला ज़्यादा है।
जी।
हाँ, हमारे मोदी जी की हमारी जो नीति है, पॉलिसी है कि चुनाव जितने ज़्यादा ज़्यादा इकट्ठे एक साथ हों, ये मोदी जी कई बार कह चुके हैं, क्योंकि हर अलग चुनाव में एक समय ख़राब होता है, आचार संहिता लगती है, विकास के काम रुकते हैं, साधन भी लगते हैं, पार्टियां भी एक समय चुनाव होने की बजाय कई समय बार कई बार चुनाव होते हैं तो उतने समय उनके भी ज़्यादा मेहनत और ज़्यादा समय लगता है।
जी।
एक साथ होते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन निर्णय अंतोगत्वा केंद्र में हमारी पार्लियामेंट्री बोर्ड और वैसे चुनाव आयोग फाइनल करेगा कि क्या करना है, कैसे करना, हम तैयार हैं।
जी। हम दर्शकों को यहाँ ये बता दें कि माननीय Manohar Lal जी मोदी जी के कितने करीब हैं, ये हम लोग जो पुराने लोग हैं वो जानते हैं कि गुजरात में जब वो मुख्यमंत्री रहे उनके चुनाव में इनकी भूमिका एक डायरेक्टर की रही है। आज तो ये एक हीरो के रूप में सामने है। ये कहा भी जाता है कि जो स्ट्रेटजिस्ट होते हैं वो पीछे होते हैं, ऐसी तरह फिल्मों की तरह डायरेक्टर पीछे होता है लेकिन उसकी बड़ी भूमिका होती है।
आपका मोदी जी के साथ जो घनिष्ठ संबंध है, क्या हम ये समझें कि तीसरी पारी अब की बारी फिर मनोहारी?
देखिए, मैंने बताया कि ये हम भारतीय जनता पार्टी में हमारा कोई भी नेता, कोई भी कार्यकर्ता कभी भी ऐसा क्लेम करने का कोई आदि नहीं है, कोई परंपरा नहीं, हम करते भी नहीं है कि अगली बार किसने क्या करना है। अगेन इस प्रकार के महत्वपूर्ण विषयों का निर्णय हमारा जो पार्लियामेंट्री बोर्ड है वो करता है कि अगली बारी किसको आगे रहना है। ये काम मेरा कभी है नहीं, पहले भी नहीं था। 2014 में भी मुझे कई लोगों ने पूछा कि आप मुख्यमंत्री के कैंडिडेट होंगे, मैंने कहा भी ये मेरा काम नहीं है। फिर वो कहते थे कई है, छः सात है मुकाबला। मैंने कहा छः सात तो कम है, चाहे मन में इच्छा नब्बे के नब्बे लोग रखे तो क्या आपत्ति है।
जी।
इसलिए हमें इस बात के बारे में सोचने का कोई विषय नहीं है। हमारा पार्लियामेंट बोर्ड जो तय करेगा वो काम।
अभी आपने कहा कि संसद की दसों सीटें आप लड़ेंगे और जीतेंगे भी। मैं दर्शकों को ये भी, पाठकों को ये बताना चाहूँगा कि आज दैनिक ट्रिब्यून का एक शीर्षक है दस का दम। उसमें हमने माननीय मुख्यमंत्री के बारे में बताया है कि विप्लव देव और दूसरे सीनियर नेता हैं अमित शाह, जो हमें सुनने में आता है कि आपको फिर से नेतृत्व यानी कि लोकसभा का चुनाव करवाने का आपको जिम्मा सौंपा जा रहा है, क्या ये सही है?
देखिए, जो भी मुख्य दायित्व वाला व्यक्ति होता है उसके ज़िम्मे होता है कि अपने क्षेत्र की जहाँ भी मुख्यमंत्री प्रदेशों के हैं, स्वाभाविक उनकी जिम्मेदारी होती है कि अपने क्षेत्र की सभी लोकसभा सीटों पर अच्छे चुनाव की व्यवस्था करके चुनाव जीतना।
जी। जी। जी।
तो ये बड़ा स्वाभाविक है कि मेरे पास अगर ये दायित्व है हरियाणा के मुख्यमंत्री का, तो स्वाभाविक है दस से दस सीटें जीतने का काम हमारा दायित्व है।
राइट। जी जी। आपने कहा कि ये तो होगी संसद की बात, और आपने कहा कि तीसरी बार ये तो आ, मोदी जी या अमित शाह या हाईकमान जो है वो फैसला करेगी। फिर भी मनोहर जी, मैं ये जानना चाहूँगा कि आपका पिछले नौ वर्ष का अनुभव यानी कि दो दो पारियों का वो अनुभव कैसा रहा, और इसके साथ ही आप कुछ ऐसे काम जो आपके लक्ष्य थे या आने वाले लक्ष्य होंगे, आप कुछ ऐसा संक्षिप्त में बताना
देखिए, नौ वर्ष का कार्यकाल बहुत अच्छा मैं समझता हूँ इस मायने में रहा है कि हमने चुनाव लड़ते समय 2014 में जो बातें तय की थी कि इस प्रदेश से हमको भ्रष्टाचार ख़त्म करना है, भय मुक्त ये समाज हमको बनाना है, भाई भतीजावाद इसको ख़त्म करना है, पूरे हरियाणा का समान विकास करना है, इन सब चीज़ों पर आगे बढ़ रहे हैं और बहुत संतोष हमको भी है, जनता को भी है।
जी। जी। जी।
इसलिए नौ वर्ष के इस कार्यकाल में हम जितना मैक्सिमम कर सकते थे उन्हें किया है।
जी।
आगे आने वाले समय में जो चीज़ें बची हैं उनको भी हम पूरा करेंगे। इसलिए हमें अपने कार्यकाल के काम की पूरी संतुष्टि है और हमने खास करके गरीब की यानी कैसे उसको सहायता की जाए, कैसे उसको आगे बढ़ाया जाए, कैसे उसका उत्थान किया जाए, गरीबोत्थान के कार्यक्रमों ने बहुत लिए हैं। अंत्योदय की भावना को लेकर के हम काम
मैं यही इस प्रश्न करने वाला था कि अंत्योदय भारतीय जनता पार्टी का एक मुख्य लक्ष्य रहा है, न केवल हरियाणा में, पूरे हिंदुस्तान में।
मोदी जी भी ये इसी लक्ष्य को लेकर चले हैं और इनके जो पुराने भाजपा के नेता हैं, दिवंगत नेता हो चुके हैं, ये अंत्योदय उनके ही दिमाग की उपज थी। तो इसी अंत्योदय के बारे में आप थोड़ा सा और बताना चाहें।
पंडित दीनदयाल जी उपाध्याय ने हमको ये शब्द दिया और दीनदयाल जी का मानना ऐसा था कि अगर हम एक सुखी समाज की कल्पना करते हैं तो उसमें सबसे पहले जो सबसे अंत में खड़ा है, यानी किसी भी दृष्टि से वो पिछड़ा हुआ है, चाहे वो आर्थिक दृष्टि से पिछड़ा है, चाहे वो सामाजिक दृष्टि से पिछड़ा है, शिक्षा की दृष्टि से पिछड़ा है, ऐसे लोगों को सबसे पहले आगे बढ़ाना चाहिए, उनकी सहायता करनी चाहिए, उनकी चिंता करनी चाहिए।
जी। जी। हम्म।
और जैसे जैसे पीछे वालों को हम आगे बढ़ाते जाएंगे, समाज में एक सुखी समाज की कल्पना अपने आप सार्थक हो जाएगी।
जी जी।
नहीं तो पीछे वाला बहुत पीछे रह जाए, आगे वाला बहुत आगे बढ़ जाए, खाई अगर बढ़ती है तो परस्पर द्वेष खड़े होते हैं, परस्पर द्वंद्व खड़े होते हैं, परस्पर जब दूरियां बढ़ती हैं तो एक दूसरे से आदमी दूरी बनाने लगता है, तो उसमें समाज सुखी नहीं हो सकता।
जी।
समाज सुखी होता है जब हम उनको निकट लाएं, तो निकट लाना तभी हो सकता है संभव कि हम जो पीछे रह गए उनकी सहायता करें, उनकी रोज़गार के लिए, उनकी शिक्षा के लिए, उनके स्वास्थ्य के लिए, ऐसी सब बातों को ध्यान में रखते हुए उनको आगे बढ़ाना ही हमारा काम है।
जी। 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 भारतीय जनता पार्टी अपने आप में एक राजनीतिक पार्टी है, इसमें कोई संदेह नहीं है, लेकिन ये भी एक कोई रहस्य की बात नहीं है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जो कि एक नॉन पॉलिटिकल संगठन है, उसका भी आपके साथ तालमेल बना रहता है और वहाँ से भी कुछ लोग संघ से जो प्रशिक्षित होते हैं वो राजनीति में भी आते रहते होंगे। क्या ये बात सही है जो आम चर्चा में भी होती है?
देखिए, जहाँ तक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का आरएसएस का विषय है, वो एक संस्कार देने की एक ऐसी शाला है, कार्यशाला है कि जिसमें जो व्यक्ति उसमें जाता है और कुछ समय लगातार उसमें चलता रहता है तो उसको एक देशभक्ति के संस्कार, ईमानदारी के संस्कार, अनुशासन और ख़ास करके शारीरिक विकास में वहाँ व्यायाम होता है तो शारीरिक बल भी मिलता है, योगाभ्यास के नाते से उसके बहुत से गुणों का विकास होता है।
जी। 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 जी।
तो ऐसे गुणों का विकास और ऐसे संस्कारित होकर के व्यक्ति किसी भी क्षेत्र में जाता है तो वह अच्छा ही काम करता है।
जी।
तो ये ठीक है कि संघ के जो स्वयंसेवक हैं कुछ समय वहाँ ट्रेनिंग के बाद अन्य अन्य क्षेत्रों में जाते हैं, केवल राजनीति में आते ऐसा नहीं है, राजनीति में तो आते भी हैं, आते ही हैं।
जी। जी। जी।
राजनीति के साथ साथ कोई शिक्षा में जा रहा है, कोई बहुत दूर जो आदिवासी क्षेत्र, वनवासी क्षेत्र है, उनके अंदर लोगों के जाके आ, सेवा करता है, सहायता करता है। कहीं यहाँ जो बस्तियाँ हैं, पिछड़ी बस्तियाँ या जो जिसको अंत्योदय बस्तियाँ हम कह सकते हैं, वहाँ भी जाके सेवा के काम करते हैं।
जी।
ऐसे सब क्षेत्रों के अंदर वो मजदूर क्षेत्र में भी काम करते हैं, विद्यार्थी क्षेत्र में भी काम करते हैं, किसानों में भी काम करते हैं। तो ऐसा एक अच्छे संस्कारों के माध्यम से संघ का एक संस्कारित स्वयंसेवक जाके काम करेगा, वो उन गुणों के बाद को साथ लेकर के जाके काम करेगा।
मैं विद अपोलॉजी ये सवाल ज़रूर करना चाहूँगा कि आपकी पार्टी के लोग, नेता लोग अक्सर आरोप लगाते हैं कि कांग्रेस पार्टी जो है वो परिवारवाद की पार्टी है, उसका हाईकमांड जो है वो एक परिवार है। तो लेकिन उनका पलटवार भी होता है कि आपका भी एक परिवार है जिसको संघ परिवार कहते हैं, इसके बारे में आपकी क्या राय?
परिवार की बहुत सी कल्पनाएं हैं। अगर मैं इसको ये कहूँ कि अयम निजा प्रोवेति गणना लघु चेतसाम उदार चरिता नाम तो वसुधैव कुटुंबकम, यानी जो छोटी सोच के लोग होते हैं, ये मेरा है ये तेरा है, इसी में उलझे रहते हैं, उनका मन बहुत संकुचित होता है।
वाह। वाह। जी। जी।
जो ये विचार करते हैं कि उदार चरित्र के, वो विचार करते हैं कि सारा विश्व ये एक परिवार है।
जी। ओके।
तो परिवार की कल्पना अलग अलग है।
जी।
मैं कहता हूँ मेरा हरियाणा ढाई करोड़ पौने तीन करोड़ जनता, ये सारा मेरा परिवार है।
जी।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आज लाखों स्वयंसेवक, बल्कि मैं करोड़ों समर्थक कह सकता हूँ, वो करोड़ों समर्थक वो सब मिलकर के कल्पना करते हैं हम सब एक परिवार के रूप में।
जी।
तो कोई बड़ी इकाई को परिवार मान करके उसका अपने आप को जोड़े तो वो उदार है, और छोटी इकाई को कोई कहे कि मेरा परिवार यानी मेरा बेटा बेटी माता पिता भाई बहन और ये मेरा परिवार है, तो कांग्रेस का परिवार ये लघु परिवार है।
जी। जी। लोग परिवार।
हमारा जो एक विस्तृत परिवार है उसकी कल्पना अलग है।
जी।
तो एक अलग तरह के परिवार की बात, परिवार शब्द में कोई दोष नहीं है, लेकिन किसको आप परिवार मानते हैं विचार इस पर करना होगा।
जी। परिवार की बात इन्होंने की है कि परिवार जो है उदारवादी परिवार है, वो ऐसा नहीं है कि अपने भाई भतीजावाद का परिवार है।
हाँ।
जब आप उदारवाद की बात करते हैं तो हम हरियाणा पर वापस आ जाते हैं। जाटवाद की राजनीति, यहाँ पे अक्सर ये एक धारणा बनी हुई है कि वही जीता है जो जाटों का सम, समर्थन ले। ये एक तरफ जाटवाद की राजनीति, एक गैर जाट की। तो ये उदारवाद जो है, ये आप क्या जाट और नॉन जाट इसको इकट्ठा लेके चलने वाले हैं या कि जीटी रोड पर ही गाड़ी घूमेगी?
चुनाव लड़ते समय मैंने 2014 में कहा था कि हरियाणा एक, हरियाणवी एक।
जी।
हरियाणा में तो सब लोग हैं।
जी।
अब मेरा कार्यक्षेत्र जो हरियाणा है, तो मैं हरियाणा के सब लोगों को एक साथ लेकर के चलता हूँ, कोई जात पात का विषय नहीं है।
जी जी। जी।
हमने तीन सी पर चोट लगाई है।
जी।
तीन सी यानी करप्शन, क्राइम और caste based politics. Caste based politics भी हमने आकर के ख़त्म की है।
जी जी।
जिन लोगों ने ये जात पात के विषय चलाए हैं वो सब विपक्ष के अंदर चलाते रहे हैं, जिनके कारण से ये सारे विषय आते हैं कि ये जाटवाद, ये गैर जाटवाद, ये फलानावाद फलानावाद, हमने कभी इस पर विचार नहीं किया।
जी जी। जी।
हमारे यहाँ तो बड़े बड़े पदों पर सब प्रकार के लोग रहे हैं।
चाहे उसमें अनुसूचित जाति के लोग हों, चाहे उसमें जाट हों, चाहे उसमें ब्राह्मण हों, चाहे उसमें पंजाबी हों, चाहे उसमें बैकवर्ड क्लास के लोग हों, हर जाति का व्यक्ति जो योग्य व्यक्ति है वो योग्यता के आधार पर आगे बढ़ता है, उसकी कार्यक्षमता क्या है उस नाते से।
जी।
और ये फिर बारी बारी से रोटेशन में सब चीज़ें होती हैं।
जी।
कोई एक जाति को पकड़ करके चलना जातिवाद वो कहा जाता है।
ये बिल्कुल।
हम एक जाति को पकड़े नहीं चलते हैं, हमारे सब प्रकार के सब लोग हैं। किसी जाति का व्यक्ति ऐसा नहीं है कि जो हमारे यहाँ किसी को जाति समझ के आगे बढ़ाया जाता हो या जाति समझ के पीछे हटाया जाता हो, ऐसा बिल्कुल नहीं।
यानी कि जैसे कि पहले आप के जो पहले लीडर रहे हैं वो Bharatiya Janata party, Indian National Lokdal, जिसको जाटवाद के साथ भी जोड़ा जाता है, ऐसा सम, ऐसे संबंध भी आगे बन सकते हैं। कोई इनेलो जैसी पार्टी हो या जजपा के भी साथ लिया जा सकता है या नहीं लिया जा सकता, कोई ऐसी बात भी है?
देखिए, ये लोकतंत्र में राजनीतिक समीकरण होते हैं, क्योंकि अगर किसी जगह पर द्वि पार्टी सिस्टम हो तो सब विषय खत्म हो जाते हैं, दोनों पार्टियां एक इधर चलेगी एक उधर चलेगी, आमने सामने मुकाबले होते रहते हैं।
जी। जी।
लेकिन जब मल्टी पार्टी सिस्टम होता है तो मल्टी पार्टी सिस्टम में जनता में के अंदर जाने के लिए आखिर अच्छे लोगों का अगर कोई ग्रुप बनता है या सम विचारों के लोगों का ग्रुप बनता है और किसी आ, दूसरे जो विचार के लोग हैं जिनकी नीतियाँ हमारी नहीं मिलती हैं, आखिर वो भी किसी न किसी कारण से इकट्ठे होते रहते हैं। सत्ता प्राप्ति आ, किसी का गोल हो सकता है, हमारा सत्ता प्राप्ति गोल नहीं है, लेकिन जो प्रदेश में देश में नुकसान पहुंचा सकते हैं उनको दूर रखने के लिए अपना पक्ष मजबूत तो हमको करना ही है।
जी। जी।
तो अपना पक्ष मजबूत रखने के लिए समझौते पहले हुए हैं, आगे जरूरत पड़ती है तो होते हैं। जैसे हमने 2019 में किया ना, तो हमने उस समय कांग्रेस ने इस प्रदेश का, न केवल प्रदेश का बल्कि देश का जो एक नुकसान पहुंचाया उनको और जिस प्रकार का विनाश किया, उसको दूर रखने के लिए थोड़ा हम विचार के लोगों को इकट्ठे होकर के सरकार तो बहुमत से चलती है, तो बहुमत से चलाने के लिए आवश्यकता पड़ने पर यह सब होता है। हाँ, सत्ता में किसी को दूर रखने के लिए और सम अब बिना किसी टारगेट के हम इकट्ठे हो जाएंगे। जैसे आज ये पटना की बात आप कह रहे हैं, उनका कोई विचारों से कोई समर्थन नहीं है एक दूसरे के साथ, लेकिन उनको भय क्या लगता है कि नरेंद्र मोदी को हटाना शायद हमारे अकेले अकेले का बस का नहीं है।
जी।
तो एक नेगेटिव पॉलिटिक्स करने के लिए वो सब इकट्ठे हुए, जिसको जनता समझती है, जनता समर्थन देने वाली नहीं है। लेकिन अगर कहीं हम विचार इस नाते से जनता के भलाई के लिए, जनता के हित के लिए अगर दो चार पार्टियां इकट्ठी होती है, अब एनडीए हम हमारे पास भी है, तो एनडीए के हमारे जो लोग हैं वो साथ इकट्ठे मिलकर चलते हैं। यूपीए के नाते से उन्होंने अपना नाम रखा हुआ है, लेकिन यूपीए के लोगों का कोई विचार या कोई टारगेट एक नहीं है। एनडीए कमोबेश एक विचारों के नाते से एक एक दिशा में चलने का एक संकल्प लेकर के आगे बढ़ा हुआ।
जी जी। यानी कि Manohar Lal जी का कहना है कि संभावनाओं के द्वार जो है वो कभी बंद नहीं होते हैं, ये पॉलिटिक्स की अक्सर कही जाती बात। आपने थ्री सी की बात की थी अभी, करप्शन थ्री सी में ये भी आता है कि नौकरियों में करप्शन, ये बड़ी चर्चा है वैसे, माफ़ करना, यहाँ तक चर्चा है कि बड़े बड़े अफसर जो हैं, जो आपके आयोग है उसके अफसर की गिरफ्तारियाँ होती हैं, ये कहा जाता है पेपर लीक हो जाते हैं। ये जो ये चीज़ जो वहाँ जाकर भी अटक जाती है कहीं, जो भ्रष्टाचार का या नौकरियों में।
देखिए, समाज के अलग अलग लेवल हैं, अलग अलग वर्ग हैं।
जी।
एक वर्ग है पॉलिटिकल लोगों का, हमारे जो जनप्रतिनिधियों का, एक वर्ग है ऑफिसर्स का, एक वर्ग है कर्मचारियों का, एक वर्ग है जनता का।
जी।
भ्रष्टाचार अलग अलग लेवल पर अलग अलग आज तक की परंपरा जो रही है, मैं कम से कम एक दावा कर सकता हूँ कि हमारे शासन करने वाले लोग सत्ता में जो इस समय है, हमारा जो स्थान है भ्रष्टाचार से एकदम दूर है।
जी। जी।
कहीं किसी नेता के ऊपर या तो हमारी पार्टी के ऊपर कभी नहीं आया, जो वो हमेशा सने रहे हैं।
जी।
यानी उनमें किस प्रकार के सारे काम चलते रहे आपको भी पता है कि कैसे कैसे लोग ट्रांसफर्स में, भर्तियों में, सी एल यूज़ में, इसमें उसमें पैसे लेते थे। हमने अपने आप को उससे बचा कर रखा हुआ एक।
जी।
दूसरा, भ्रष्टाचार हुआ और उस पर पर्दा डाल दिया, ये सब पिछले दस साल में कांग्रेस के समय में होता रहा।
जी।
जबकि पर्दा डालने के बाद उन्होंने इसको छुपा के रखा कि हमारे यहाँ भ्रष्टाचार नहीं होता, जबकि पर्दा डालते रहे। हमने भ्रष्टाचार की कोई भी बात आई तो पर्दा नहीं डाला, उसको उजागर किया। और उजागर करके चाहे वो अधिकारी हो, चाहे वो कर्मचारी हो, चाहे पेपर लीक हो, चाहे स्टूडेंट हो, चाहे पेपर दिलाने वाली संस्थाएं हो, साढ़े छः सौ लोगों को हमने जब पेपर लीक का कार्यक्रम हुआ उस समय साढ़े छः सौ लोगों को पकड़ा।
जी। जी।
तो साढ़े छः सौ लोग पकड़ना कोई आसान बात नहीं है। हमने तो उसको पूरे दा उस करप्शन को ख़त्म करने के लिए अपना साहस जुटाया कि नहीं, कोई भी अधिकारी ने भी किया तो उसको भी पकड़ा।
पकड़ा जाएगा, ये हुआ है, पकड़ा गया।
हमने हाँ, हमने उस करप्शन के के कारण से जो परिणाम दुष्परिणाम बदलने वाला वाला होता उसको नहीं होने दिया, उसको पकड़ा। लेकिन परीक्षाएं शुद्ध हुई, सात्विक हुई। परीक्षा में हमारी एक भी परीक्षा कोर्ट के अंदर चैलेंज की लोगों ने, लेकिन रद्द नहीं हुई।
जी।
कांग्रेस के समय के ग्यारह जो पोस्ट हैं जिनके एग्जाम हुए वो रद्द हो चुके हैं, ग्यारह एग्जाम। तो दस साल के समय के ग्यारह एग्जाम रद्द होना और हमारे साढ़े आठ साल का एक भी रद्द ना होना, हमें अगर कहीं गलती ध्यान में आई, प्रोसेस में गलतियां होती हैं, हमने उसको विड्रा कर लिया तुरंत। उसको उसी समय एडवर्टाइजमेंट के समय या फॉर्म भरने के समय, एग्जाम होने के समय, इवन एग्जाम के बाद भी कहीं अगर गड़बड़ हुई है तो उसको रद्द कर दिया, अपने आप रद्द किया, कोर्ट तक नहीं जाने दिया। ये हमारी साहस है हमारा।
आ, सर हाँ, सर अब जो आपकी डेवलपमेंट की बात पे आते हैं, समय की आपके पास भी मुझे पता है कमी है, लेकिन फिर भी मैं दो तीन प्रश्न बड़े ज़रूरी हैं, जैसे किसानों के बारे में या पानी के बारे में। आपके एक ख़ास आपके जो मन की खास योजना है रेणुका किशाऊ और लखवार डैम जैसी बातें हैं। हिमाचल से कैसे पानी आएगा, इतने पहाड़ और दूसरे तक कैसे मैदान में आप जिस तरह से चाहते हैं उस तरह पानी कैसे आएगा, एस वाई एल का क्या हल होगा, और किसानों को उनके भाव या उनको जो स्वामीनाथन की रिपोर्ट है, इससे संक्षिप्त में आप दोनों चीज़ों का पानी और किसान।
प्रश्न आपका बहुत बड़ा है, उत्तर संक्षिप्त चाहते हैं आप। <laughs> लेकिन चलिए देखिए, जहाँ तक एस का विषय है वो अभी भी लिटिगेशन में है।
जी।
सुप्रीम कोर्ट फैसला दे चुका है कि हरियाणा के लिए एस बननी है।
जी जी।
वो कैसे बनेगी उसका जो एक फैसला सुप्रीम कोर्ट ने अभी एग्जीक्यूशन का देना है कि उसको एग्जीक्यूट कैसे किया जाए, तो वो अभी बकाया है।
जी।
आ, कभी भी फैसला मैं मानता हूँ कि हरियाणा के हक में आएगा और पंजाब को निर्देश मिलेगा कि एस बना करके एजेंसी तय होनी है, वो एजेंसी तय होगी और हम कराएंगे।
जी।
जहाँ तक हिमाचल के थ्रू आने का विषय, ये कोई हमारा प्रपोजल, कोई ऑफिशियल प्रपोजल ना कभी हमने दिया है ना कभी आया है। हवा में बातें इधर से उधर सुझाव चल रहे हैं कि अगर पंजाब नहीं बनने देता तो हिमाचल के थ्रू बना ले, ऐसा कोई ऑफिशियल हमारा आ, ना भी कोई स्टैंड है, ना हमने इस पर बहुत ज़्यादा कोई वो विचार किया है।
जी। जी। जी।
अभी तो वही है कि पंजाब के माध्यम से जो एस का रास्ता है वहीं से एस बन करके हमारे यहाँ आएगी। जब तक एस न आए तब तक पानी जितना हमारा है उसको हम ठीक से प्रबंधन कर रहे हैं, ताकि उस प्रबंधन से जहाँ कहीं भी पानी की आवश्यकता, बिल्कुल पानी पहुँचता नहीं, उसको हम दें।
राइट। जी।
साउथ हरियाणा में हमने टेल तक पानी पहुँचाने का काम किया है, लिफ्ट करके पानी ले जाने का काम किया है।
जी।
चार महीने लगभग हमारे पास वर्षा का पानी पर्याप्त होता है, यमुना में भी बहुत आता है।
जी।
उस पानी को स्टोरेज करना, रिचार्जिंग करना और जो सूखा इलाका है वहाँ पर कोई व्यवस्थाएं करके वहाँ पहुँचाना, तो ये सारा हम कर रहे हैं।
जी।
लगभग ढाई तीन हज़ार करोड़ रुपया उस पर हमने लगा दिया है।
जी।
और आज दक्षिण हरियाणा में आवश्यकता के अनुसार पूरा तो नहीं, लेकिन काफ़ी पहुँचा।
लेकिन हाँ पानी पहुँच
दक्षिण हरियाणा के लोग बहुत खुश है, प्रसन्न है। एक विषय उसी में पानी को रेगुलेट करने के लिए यमुना का जो स्रोत है वो तीन नदियों से है, वो रेणुका से है, वो किशाऊ से है, वो लखवार से है। वहाँ भी प्रोजेक्ट्स बनाए जा रहे हैं, बाँध लगाए जा रहे हैं।
जी।
उन प्रोजेक्ट्स में और डैम्स में जब वो बन जाएंगे, उसमें एक डैम को छोड़ करके दो का एमओयू हो गया, काम शुरू हो गया। केवल किशाऊ का वो डैम का बहुत जल्दी होने वाला है, उसमें हिमाचल और हमारे उत्तराखंड की सरकारों के थोड़े एतराज़ हैं, वो जैसे ही ख़त्म हो जाएंगे, केंद्र सरकार के साथ वो विषय हमारा उसमें कोई रोल नहीं है। जैसे ही समाप्त हो जाएगा उसका एमओयू हो गया, वो भी बनने लग जाएगा। और ये तीनों नदियों का अगर पानी हम रेगुलेट करते हैं तो यमुना में जहाँ तीन महीने पर्याप्त पानी हमको मिलता है, फिर हमको सात आठ महीने पर्याप्त पानी मिलेगा।
जी। जी। और
तो पानी की उपलब्धता तीन महीने की बजाय सात आठ महीने जितनी आवश्यकता उतनी हो जाएगी। शेष तीन चार महीने जो बचते हैं सर्दियों के, उस समय हम काम चला लेंगे, क्योंकि हमें पानी की आवश्यकता अपनी भी है, साथ में दिल्ली को भी पानी देना पड़ता है।
ठीक।
तो इस सारे मामले में एक बहुत बड़ा कॉम्प्लिकेटेड इशू है। हम बहुत काम कर रहे हैं पानी का रीयूज़ करना, पानी को रिसाइकिल करना, पानी को रिचार्ज करना। पानी के मामले पर हमने पीछे दो दिन सेमिनार किया था। पानी हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण एक विषय है, इसको हम हरियाणा में जो भी साधन होंगे, जो भी तरीके होंगे, सब पूरा करेंगे।
जी। जी, अब अब थोड़ा सा मेडिकल कॉलेज के बारे में ज़रूर बात करना चाहूँगा। लोगों का काम कैसा, कुछ तो लोग कहेंगे, आप तो यही कहोगे कि क्योंकि अपोजिशन का आम ये कहना है कि बड़ा बड़ा प्रचार किया गया, हर ज़िले में मेडिकल कॉलेज होगा, नई शिक्षा नीति, ये दो प्रश्न फिर भी आप कहोगे कि ये लंबे उत्तर हो जाएंगे, लेकिन मैं दोनों चीज़ों को जोड़ के इसलिए कि समय की कमी के कारण, शिक्षा की नई नीति कब तक लागू होगी और मेडिकल कॉलेज?
मैं दोनों विषयों पर आपको आंकड़ों सहित कुछ बताना चाहूँगा।
जी सर।
मैं इसको आंकड़े अपने साथ लेके आया।
जी सर।
देखिए, जहाँ तक हर कॉलेज में मेडिकल कॉलेज खोलने का विषय है, उसके अंदर हमने आ, तीन कॉलेज तो हमारे इस समय काम कर रहे हैं। भिवानी में कंस्ट्रक्शन चल रही है, 270 करोड़ रुपया हमने आके लगाया, कांग्रेस ने कुछ नहीं किया, केवल घोषणा की थी।
जी।
कोरियावास में हमने ही घोषणा की, हमने 470 करोड़ रुपया अभी तक लगा दिया, अगले वर्ष तक तैयार हो जाएगा।
हम्म,
मेडिकल कॉलेज जींद में हमने 214 करोड़ रुपये लगाया है, ये भी दो साल के अंदर तैयार हो जाएगा।
हम्म,
कुछ कॉलेज ऐसे हैं जिसके शिलान्यास हो चुके हैं, काम अभी शुरू होना है, जिससे कैथल है, यमुनानगर है, सिरसा, नूह और पलवल, सिरसा, पलवल और चरखी दादरी, इनमें हमारी घोषणा हो चुकी है, इस पर भी काम शुरू होने वाले हैं।
हम्म।
और जहाँ तक इनके समय के जो कॉलेज थे, यानी करनाल में जब ये कहते हैं कि हमने बनाया, क्या बनाया इन्होंने, 140 करोड़ रुपया इन्होंने लगाया था और हमने आकर के उसका कॉलेज को पूरा करने के लिए उसी जगह पर 470 करोड़ रुपए लगाए हैं।
उन्होंने कितने लगाए थे?
140 करोड़, 470 करोड़ रुपया।
आपने चार सौ। जी।
तो काम वो घोषणा करते हैं, घोषणाएं करके जाने के बाद उसका काम नहीं हुआ तो करेंगे क्या?
जी। जी।
इसलिए घोषणा सरकार और एक क्रियान्वयन करने के लिए जो काम करने वाली सरकार, इन दोनों का प्रचार करना चाहिए।
जी।
कुल हमने मेडिकल कॉलेजेस के अभी तक जितना भी हमने ये काम किया है, आपको मैं पैसों के हिसाब से बताता हूँ कि अभी तक हमारा बाईस सौ और सतासी करोड़ रुपया खर्च किया हमने साढ़े आठ साल में मेडिकल एजुकेशन पर, और इन लोगों ने 903 करोड़ रुपया अपने दस साल में खर्च किया।
जी। अच्छा।
तो कहाँ 903 करोड़, कहाँ साढ़े बाईस सौ करोड़।
मैनीफोल्ड ज़्यादा है।
हाँ, तो इसलिए केवल घोषणा करना नहीं, उस पर काम करना ये विषय होता है। जहाँ तक एजुकेशन का विषय है, हाँ, नई शिक्षा नीति हम 2025 तक लागू कर देंगे।
नई शिक्षा जी। जी।
कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी और उसके सभी कॉलेजेस इसी वर्ष से लागू कर रहे हैं।
जी। ओके।
और रोहतक यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी कैंपस में लागू हो चुका है, लेकिन जो एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं वो अगले साल करेंगे।
ओके। हम्म,
अभी कल ही मेरी हायर एजुकेशन काउंसिल के लोगों के साथ मीटिंग हुई, उन्होंने बताया कि हम अगले साल तक प्राय प्राय हरियाणा में सब जगह ये हमारी जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी उसको लागू कराएंगे।
जी।
जहाँ तक विस्तार का विषय है, यानी हमने कॉलेजेस हरियाणा में 2014 से इस समय तक बहत्तर नए कॉलेज ये घोषणा किए, बना रहे हैं, बन चुके हैं, और उन्होंने कुल दस दस साल में 45 कॉलेज बनाए।
हम्म, जी।
तो कहाँ उनके 45, कहाँ हमारे बहत्तर, और बहत्तर में भी लगभग 50 के आसपास है जो केवल महिलाओं के। तो महिलाओं की शिक्षा पर हमने जोर दिया और इस पर जहाँ तक विश्वविद्यालय हैं, कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय में उनके समय में 10 साल में 414 करोड़ रुपए उन्होंने लगाए।
जी।
और हमने इस साढ़े आठ साल में तेरह सौ इक्यासी करोड़ रुपए लगाए। अगर टोटल खर्च एजुकेशन में कहूँ मैं तो उनके समय का दस साल का सत्रह सौ अठहत्तर करोड़ रुपया है और हमारा कुल मिलाकर के तिरपन सौ तिरासी करोड़ रुपया।
ओके। आपका नौ साल का है, उनका दस साल का है।
हाँ फोर टाइम्स। और अभी तो चलेगा।
जी।
यानी शिक्षा क्षेत्र के अंदर जितना आमूलचूल परिवर्तन हम कर रहे हैं हाँ जो कमियाँ हैं उनको भी हम दूर कर रहे हैं।
जी।
उन्होंने अनाप शनाप जगह पर हर जगह यहाँ स्कूल बना दो, यहाँ कॉलेज बना दो, यहाँ ये कर दो, यहाँ वो कर दो, हम उसकी एक मैपिंग कर रहे हैं।
जी।
और मैपिंग करने के बाद जो गलत निर्णय उन्होंने लिए थे उनको भी ठीक कर रहे हैं ताकि हमारे विद्यार्थियों को शिक्षा अच्छी मिले और उसको अपने घर के निकट मिले, दूर ना जाना पड़े।
जी।
दूर जाने का अगर कहीं विषय आता भी है तो उसको ट्रांसपोर्ट व्यवस्था ये दी जाए।
जी।
ट्रांसपोर्ट के साधन बसों की ज़रूरत है बसों देंगे, फोर व्हीलर की ज़रूरत है फोर व्हीलर, थ्री व्हीलर की ज़रूरत है थ्री व्हीलर। बहुत निकट के स्थान पर कोई गांव है तो उन बच्चों को साइकिल, ये सब उपलब्ध कर रहा है कि बच्चों को ट्रांसपोर्ट व्यवस्था में दिक्कत ना आए।
ओके।
हर स्कूल में डुअल डेस्क ये बना रहे हैं, हर स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर जिसके अंदर वहाँ का मार्ग है, चार दीवारी है स्कूल की, वहाँ टॉयलेट है, वहाँ पानी है, ये सब कंप्लीट किए जा रहे हैं, जिसको प्रायोरिटी बेसिस पर हम इन चीज़ों को कर रहे हैं। तो इस नाते से इन विषयों पर हमारे जो विषय चल रहे हैं, केवल आलोचना करने के लिए कोई भी आलोचना कर सकता है, तथ्य तथ्य है।
जी।
अगर कोई आंकड़े आके देखेगा तो अब आपको, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स तो आंकड़ों पर तो सरकारी आंकड़े हैं, कोई मैंने तो बढ़ाए नहीं है, तो वो जब देखेंगे तो सब पानी का पानी, दूध का दूध, पानी का पानी हो जाता है।
ज़रूर ज़रूर फिर आएंगे। तो हम समापन की ओर बढ़ चलते हैं। एक प्रश्न राजनीतिक उसके बाद समापन की ओर। आम आदमी पार्टी दिल्ली में प्रचंड बहुमत है ही उसका, और अब वो पंजाब में आपके पड़ोस में जो पोजीशन आप देख रहे हैं, हरियाणा में भी वो जैसे अब रैलियां भी हो रही हैं, प्रचार भी चल रहा है, तो क्या आप समझते हैं कि हरियाणा के लोग उनको एक्सेप्ट कर रहे हैं या कहेंगे हाँ हम आपके हैं कौन या आप हमारे हैं कौन?
देखिए, आम आदमी पार्टी का किस्सा लोग समझ चुके हैं।
जी।
दिल्ली जब सत्ता में आए तब तक तो लोगों को समझ नहीं थी, तो उस समय इन्होंने बहुत कोशिश की हरियाणा के अंदर भी।
जी।
ये भी लगभग आठ साल से हरियाणा के अंदर पूरी कोशिश कर रहा है और हरियाणा की जनता इनको खूब जवाब दे रही है, न केवल विधानसभा में बल्कि स्थानीय निकाय में भी खूब इनको मुँह की खानी पड़ती है और कहीं इनका कोई सिस्टम नहीं है, कार्य नहीं, और जो इनकी नीतियाँ हैं उसके ऊपर हरियाणा की जनता बिल्कुल भरोसा करती नहीं है।
जी। जी।
हरियाणा का व्यक्ति स्वाभिमानी है, मुफ्त खोरा नहीं है।
जी।
ये जो मुफ्त के राग अलापते हैं, मुफ्त के राग अलापने से हरियाणा का व्यक्ति कभी उसमें नहीं आएगा। मैं तो स्वयं जाके जनता से पूछता हूँ, हम एक तरफ लगे हैं कि जो गरीब आदमी है जनता, उसको रोज़गार कैसे कराया जाए, उसको नौकरी चाहे सरकारी मिले प्राइवेट मिले, चाहे उसको अपना कोई स्वयं रोजगार के नाते कोई सहायता मिले।
जी।
और हम तो गांव के अंदर यहाँ तक सेल्फ हेल्प ग्रुप बना करके लगभग पाँच लाख महिलाएं ऐसी हैं जो दस हज़ार से लेकर के और सत्तर हज़ार रुपये महीने तक इतना कमाती हैं।
जी। जी।
तो इसलिए कोई परिवार में इस प्रकार का लालसा नहीं रहती कि मुफ़्त मिले।
जी।
कहते हैं हम काम करने के लिए तैयार हैं, हमको काम के लिए अवसर चाहिए।
जी।
उनकी ट्रेनिंग करा रहे हैं, स्किलिंग करा रहे हैं, उनको लोन लेके दे रहे हैं, उनकी मार्केट व्यवस्था खड़ी कर रहे हैं, उनकी जो सामान बनाते हैं उसका बिक्री कैसे वो करते हैं।
जी।
तो इसलिए हरियाणा में इस प्रकार की चीज़ों का कोई स्थान नहीं है।
जी।
जहाँ तक पंजाब का विषय है, पंजाब एक वैक्यूम था। उस वैक्यूम के कारण से जनता को लगा कि शायद यही आकर के कुछ भला कर देंगे, क्योंकि वहाँ अकाली दल से भी लोग नाराज़ थे, कांग्रेस से लोग नाराज़ थे।
जी।
दुर्भाग्य से भारतीय जनता पार्टी का वहाँ कोई स्थान ऐसा बना नहीं, क्योंकि लगातार हम अकालियों के पीछे लगे रहे।
ओके।
हरियाणा में हमने ये सारा सिस्टम तोड़ दिया था सन उन्नीस सौ चौरानवे में, छियानवे में।
जी।
छियानवे में हम अपने आप आगे बढ़ाने के लिए हम सब काम किए और छियानवे से लेकर दो हज़ार तेरह तक, चौदह तक, अठारह साल में अपने आप को मजबूत करके यहाँ तक लाए।
जी।
लेकिन ये स्थिति हम पंजाब में नहीं ला पाए।
जी।
पंजाब लगातार एक अकाली दल के साथ एक छोटे पाने के रूप में लगा रहा। हमारा समझौता टूटा तो बहुत लेट आकर के टूटा है। अब अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए हरियाणा पंजाब में थोड़ा समय लगेगा। उस समय लगने तक तो हमें हमारी सत्ता कब आएगी कब नहीं आएगी मैं नहीं कह सकता, लेकिन बीजेपी वहाँ थी नहीं, कांग्रेस से और अकाली दल से लोग निराश थे। वैक्यूम में से ये आ गए बिना कुछ जाने कि ये क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। आज वहाँ भी लोग परेशान हैं। घोषणाएं वहाँ बहुत होती हैं, लेकिन घोषणा होने के बाद पंजाब में किसी प्रकार का मामला नहीं होता। उदाहरण के लिए अभी जैसे सूरजमुखी खरीद है, सूरजमुखी की खरीद हम तो एक हज़ार रुपये भावांतर भी दे रहे हैं, अड़तालीस सौ से पाँच हज़ार रुपये तक खरीद भी रहे हैं, यानी छः हज़ार रुपये पड़ता है। वहाँ आज भी बयालीस सौ तिरतालीस सौ रुपये में सूरजमुखी अभी बिक रही है।
जी।
बल्कि हमारा जो हैफेड डिपार्टमेंट है उन्होंने ही जा कर के पंजाब में कुछ खरीद शुरू कर दी और वो भी खरीद करके लेके आए हैं, क्योंकि यहाँ महंगा है वहाँ उनको सस्ता मिलता तो उनको थोड़ा सा बैलेंस बढ़ाने के लिए अपना उपयोग हो जाएगा।
जी।
तो पंजाब के लोग न तो किसान की सहायता कर रहे हैं ना कर्मचारी की कर रहे हैं। घोषणा करने में कुछ भी करें, घोषणा के बाद प्रैक्टिकल जब होगा तब कुछ आवाज़ उठेगी तो बताएंगे, लेकिन आम आदमी पार्टी का हरियाणा में ना कोई स्थान था, ना कोई है, ना कोई बनेगा।
ठीक। तो आज की पारी का अंतिम बॉल, यानी कि अंतिम प्रश्न अभी मैं अपने पास रखते हुए आपसे सर गुजारिश करूंगा कि इस त्रिवेणी के लिए या इस त्रिवेणी के माध्यम से दी ट्रिब्यून, पंजाबी ट्रिब्यून, दैनिक ट्रिब्यून, इस त्रिवेणी के बारे में या त्रिवेणी के माध्यम से दर्शकों को, पाठकों को कोई संदेश।
देखिए, ट्रिब्यून अखबार जब भी मैं देखता हूँ, पढ़ता हूँ, सुनता हूँ इसके बारे में, तीनों जो ग्रुप हैं इनके लिए आ, मन में एक उत्साह आता है कि एक ऐसे समय में जब देश आज़ाद नहीं था, आज से 140 साल पहले जब सोचा गया इस अखबार के बारे में और शुरू किया था सरदार।
जी। जी। जी।
दयाल सिंह मजीठिया जी ने। तो ये अखबार उस समय से निष्पक्ष तौर पर बिना किसी अकेले मालिक के एक संस्था के रूप में चल रही है।
जी। जी।
इतने लंबे समय तक संस्था के रूप में चलना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है।
जी।
मैं इस बात के लिए सारे मैनेजमेंट को, सब प्रबंधकों को, सभी ट्रस्ट के लोगों को बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामना देता हूँ। इसी प्रकार से ट्रिब्यून ग्रुप ये त्रिवेणी दिनों दिन दिन रात दिन चौगुनी दिन दुगुनी रात चौगुनी उन्नति करता रहे, यही मेरी शुभकामना।
अंतिम प्रश्न, आप रहते हैं कबीर कुटीर में, तो ये बाणा, ये वैराग्य, वैवाहिक जीवन को नकारना, ये चीज़ें, और अपने जो आपका मुख्यमंत्री निवास है जहाँ इतनी शान शौकत होती है, उसको कबीर कुटीर के रूप में बदल देना, इसके बारे में आपका कोई अंदर क्या ऐसा ही माहौल है या कोई ऐसा दोहा कुछ कहना चाहे?
देखिए, कबीर जी कबीर जी के जीवन से मैं बहुत प्रभावित और उनकी जो शिक्षा है, कोशिश भी रहती है वो शिक्षा पर चला जाए।
जी। जी। जी।
जैसे उनका एक बहुत प्रसिद्ध दोहा है, कबीरा खड़ा बाजार में सबकी मांगे खैर, ना का उसे दोस्ती ना का उसे बैर।
जी। बहुत बहुत धन्यवाद Manohar Lal जी, आप हमारे ऑफिस में पधारे हैं। हम सारे परिवार की ओर से, ट्रिब्यून परिवार की ओर से आपका आभार व्यक्त करते हैं।
धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे मुख्यमंत्री Manohar Lal, जो एक ऐसी शख्सियत है, एक ऐसी हस्ती हैं जिन्होंने, जैसे कि मैंने कहा, ना वैवाहिक करवाया, अपना समर्पण देश के प्रति, समाज के प्रति किया है। इसी शख्सियत के साथ, ऐसी बातों के साथ हम अपना कार्यक्रम यही समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे किसी नई शख्सियत के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।